Good morning student. This video is about class 5 subject science chapter number 1 reproduction in plants. This is our lecture number 5. बेटा, जब हमने ऑनलाइन स्टडी स्टार्ट की थी तो हमारा चैप्टर वन जो साइंस का था रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स, इसका समरी लेक्चर और इसका टेस्ट रह गया था, ठीक है। तो अब हम जब हमारा मई और अप्रैल मंथ का syllabus फिनिश हो चुका है, मींस टर्म वन का syllabus फिनिश हो चुका है, तो हम सबसे पहले अपना ये जो हमारा लेक्चर टू रह गए थे, एक समरी लेक्चर और एक टेस्ट रह गया था, ये हम कंप्लीट करेंगे chapter one reproduction in plants का, साइंस का। उसके बाद हम टर्म टू का syllabus स्टार्ट करेंगे। I am repeating this again. हमारा चैप्टर वन रिप्रोडक्शन इन प्लांट्स जो टर्म वन का syllabus में समरी लेक्चर और टेस्ट रह गया था, तो हम जब हमारा अप्रैल और मई मंथ का syllabus फिनिश हो चुका है, मीन्स टर्म वन का syllabus फिनिश हो चुका है, तो हम पहले इस चैप्टर का समरी लेक्चर और टेस्ट देंगे। उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे हमारा टर्म टू का syllabus. ओके बेटा, let's start the lecture. Summary lecture, quick scroll of that chapter. जल्दी से हम उस चैप्टर को रिवाइज करेंगे पूरा, मतलब important points. The method of producing of young ones of same kind is known as reproduction. What is the definition of reproduction? The method of producing of young ones of same kind is known as reproduction. जो मेथड होता है एक जैसे, जो यंग वंस, जो छोटे बच्चे होते हैं उनको जन्म देने का, या छोटे उसी तरीके के, उसी काइंड के छोटे जो बच्चे होते हैं उनको जन्म देने का, वो होता है reproduction. Reproduction in plants occur by various method through roots, stems, leaf and seed. जो रिप्रोडक्शन है प्लांट्स में, प्लांट्स में भी उसी तरीके के छोटे जो प्लांट्स होते हैं वो उगते हैं ना, जैसे कि अगर आपके घर में एक बहुत बड़ा गुआवा का ट्री है, अमरूद का पेड़ है, तो ये थोड़ी ना है कि वो स्टार्टिंग से इतना बड़ा है, और ऐसा नहीं है कि बस एक ही पूरे वर्ल्ड में जो गुआवा है उसका ट्री है, नहीं, उसके जैसे भी और बहुत सारे ट्री हैं, उसको और उगाया जा सकता है, जो उसको नए plant को उगाने का जो मेथड होता है, ठीक है, ट्री प्लांट्स में जो मेथड होते हैं वो कैसे कैसे हो सकते हैं? थ्रू रूट्स, रूट्स के थ्रू हम उगा सकते हैं, स्टेम्स के थ्रू उगा सकते हैं, सीड्स के थ्रू उगा सकते हैं, लीव्स के थ्रू उगा सकते हैं। तो सब जो प्लांट्स हैं उसमें अलग-अलग तरीके से रिप्रोडक्शन होता है। A seed has three main part, seed coat, seed leaves and embryo. हमने तब सीड का डायग्राम भी किया था, ठीक है, उसमें थ्री पार्ट्स थे सीड के, seed coat, seed leaves and embryo. तो आप आज वो सीड का डायग्राम भी रिवाइज कर सकते हैं अपनी नोटबुक में। आपकी नोटबुक में मैंने आपको बनाने के लिए बोला था वो सीड का डायग्राम, तो आप उस सीड के डायग्राम को आज एक बार दोबारा से रिवाइज कर सकते हैं, दोबारा से ड्रॉ कर सकते हैं, उसके तीनों पार्ट्स को मेंशन करके, उसको लेबल करके, उसको आज हम, आज आप रिवाइज करेंगे। A seed has three main parts, seed coat, seed leaves and embryo. ठीक है, थ्री पार्ट्स होते हैं, seed coat, seed leaves and embryo. This is the seed structure बेटा, ठीक है, आप देख सकते हो ये सीड का स्ट्रक्चर हमने पहले भी पढ़ा था। Seed coat are tough protect, protective coating. Seed coat क्या होती है? टफ प्रोटेक्टिव कोटिंग होती है। Embryo consisting of young roots and shoot which will develop into the adult plant. ठीक है, और जो एम्ब्रियो होता है उसमें रूट और यंग रूट और शूट, रूट मतलब, अ, जड़ और शूट मतलब जो ऊपर का plant होता है, वो दोनों चीजें होती हैं जो डेवलप कर जाती हैं एडल्ट plant में। Food store, store of food starch of the young plant to use until it is large enough to make its own food. और फूड स्टोरेज वो होती है जो यंग plant को हेल्प करती है ग्रो करने में, जब तक वो अपना खुद का फूड बनाने नहीं लगता। When the seed germinate, it gives rise to a new baby plant. जब एक सीड, जब एक बीज क्या होता है, जर्मिनेट होता है, तो वो एक न्यू बेबी plant को बड़ा करता है, उसमें से एक न्यू बेबी plant बाहर आता है। A baby plant is known as seedling. और जो ये बेबी plant होता है उसको हम क्या बोलते हैं? Seedling. A seed need air, water and suitable temperature to germinate. और जो एक सीड है उसको प्रॉपर एयर, वाटर और सुटेबल टेम्परेचर की जरूरत होती है जर्मिनेट होने के लिए। ठीक है बेटा।
The process of spreading seed to different places away from the mother plant is known as dispersal of seed. अब देखो बेटा क्या होता है कि जो ट्रीज बड़े हो जाते हैं, उनमें फ्लावर ग्रो करते हैं, फ्रूट बनता है, उनके अंदर सीड होते हैं, उन्हीं सीड से वैसे ही सेम प्लांट हम उगा सकते हैं। तो क्या होता है कि जब वो सीड पक जाते हैं तो वो सीड वहीं पर नीचे गिर जाते हैं, ठीक है। बट जब वो नीचे गिर जाते हैं तो वो सीड सॉइल में जाके जर्मिनेट होते हैं, बट उन्हें प्रॉपर वहाँ पर एयर, वाटर, सनलाइट और स्पेस नहीं मिल पाता, जिसकी वजह से वो <clears throat> प्रॉपर तरीके से ग्रो नहीं कर पाते। तो इसलिए इन सीड्स को मदर प्लांट से अलग किया जाता है। कई बार ये बाय नेचर भी हो जाता है और कई बार बाय मैनुअल भी होता है। मैनुअल तो हम जब खेती करते हैं किसी चीज़ की, किसी चीज़ को हम अपनी मर्जी से उगाते हैं तब होता है, नेचर के थ्रू कैसे होता है वो हम पढ़ेंगे। जब जो सीड है वो अपने मदर प्लांट से अलग हो जाता है उसको बोलते हैं dispersal of seed. What is the definition of dispersal of seed? The process of spreading seeds to different place away from the mother plant is known as dispersal of seeds. तो dispersal can be carried out by wind, water, animal और इवन बाय सेल्फ एक्सप्लोजन। और ये जो बाय नेचर होता है वो कैसे कैसे हो सकता है? विंड के थ्रू, हवा के थ्रू, वाटर के थ्रू, एनिमल्स के थ्रू और इवन बाय सेल्फ एक्सप्लोजन। जब हमने ये लेक्चर किया था तो मैंने आपको वन वन जो ये चारों तरीकों से एक एक करके मैंने सारे आपको फोटोज के थ्रू भी आपको एक्सप्लेन किया था कि विंड हवा में कैसे कोकोन कॉटन सीड उड़कर हवा में एक एक जगह से दूसरी जगह पर पहुँच जाता है और वहाँ पर ग्रो करता है। और कुछ सीड्स वाटर के थ्रू चले जाते हैं। वाटर के थ्रू कौन से जाते हैं? जैसे कोकोनट ट्री है, कोकोनट सी शोर पे होता है तो जो उसका सीड होता है वो नीचे गिर जाता है और जब समुद्र की लहरें आती हैं तो वो सीड को अपने साथ ले जाती हैं और दूसरे सी शोर पर छोड़ देती हैं। दूसरे कहीं आगे जाकर उसको सीड को बहुत आगे ले जाकर कहीं भी सी शोर पर छोड़ देती हैं और वहाँ पर उसका जर्मिनेशन हो जाता है। और कुछ सीड्स एनिमल के थ्रू, जैसे अब जंगल है, जंगल में स्पेयर ग्रास है, टाइगर सीड्स हैं, ये क्या होते हैं? एनिमल्स के बॉडी पर, जैसे उनकी फर होते हैं, उनमें क्या होते हैं, उनमें ये लग जाते हैं। जैसे हम कहीं पे बैठते हैं तो कई बार देखते हैं ना, ग्रास हमारे कपड़ों पे चिपक जाती है, ऐसे ही कुछ सीड्स इनके फरों में चिपक जाते हैं और जब ये थोड़ी आगे जाते हैं, अपने आप को साफ करने की कोशिश करते हैं, तो वो सीड्स वहाँ पर नीचे गिर जाते हैं और वहाँ पर उनका जर्मिनेशन हो जाता है। इवन बाय सेल्फ एक्सप्लोशन, और जैसे आपने कभी पी, पी मतलब मटर, मटर का पेड़ देखा होगा, ठीक है, जब मटर लगते हैं तो वो ग्रीन कलर के होते हैं, वो धीरे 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 अगर हम उन्हें तोड़े ना तो वो येलो कलर के वहीं पर पेड़ पर, अपने जो बेल होती है उस पर ही येलो कलर के हो जाते हैं, सूख जाते हैं। और वो जो पी का पूरा मटर होता है वो अपने आप ही एक्सप्लोज हो जाता है, मतलब फट जाता है और उसके बीज बहुत दूर दूर तक जाके गिरते हैं। तो वो भी अपने आप मदर plant से दूर जाके गिरते हैं और वहाँ पर जर्मिनेट हो जाते हैं। तो ये चार तरीकों से क्या हो सकता है, डिस्पर्सल ऑफ सीड हो सकता है। There are three main types of crops. फिर हमने उसके बाद क्रॉप्स के बारे में पढ़ा था कि क्रॉप्स कितने टाइप्स की होती है। थ्री टाइप्स की क्रॉप होती हैं। फर्स्ट होती है फूड क्रॉप्स, जितनी भी हमारी फूड आइटम्स जैसे गेहूँ, चावल, बाजरा, मक्का, ये जितनी भी हमारे खाने की जो हमारे फसलें उगाते हैं फार्मर्स, वो सारी आती हैं फूड क्रॉप्स में, ठीक है। वेजिटेबल्स भी इसी में ही आती हैं। ऑयलिंग, ऑयल प्रोड्यूसिंग क्रॉप्स, और जो क्रॉप्स से ऑयल उगाया जाता, ऑयल निकाला जाता है, जैसे कि मस्टर्ड, सरसों, सरसों के आपने देखे होंगे, पहले तो उसको काट कर सब्जी भी बनाई जाती है, बट जब वो पक जाते हैं उसके बीजों से तेल निकाला जाता है। ऐसे ही कोकोनट, मूंगफली, उसकी भी खेती की जाती है, उनके बीजों से भी तेल निकाला जाता है। जो भी क्रॉप्स ऑयल प्रोड्यूसिंग में हेल्प करती हैं वो ऑयल प्रोड्यूसिंग क्रॉप्स कहलाती हैं। एंड फाइबर क्रॉप्स जैसे कि कॉटन, जूट, कॉटन उगाई जाती है, कपास आपने देखा होगा, ये ज़्यादातर पंजाब साइड होती है, ठीक है। तो क्या होता है वहाँ पर, उसमें रुई उगती है, आपके एरिया में भी उगती होगी, कई बार आपने देखा होगा, वाइट वाइट कलर के ऐसे लगते हैं फ्लावर्स हैं बहुत सुंदर, और अगर हम उसको वहाँ जाके तोड़ते हैं तो उसमें से रुई निकलती है, है ना। तो जो भी हमें फाइबर देते हैं मतलब कपड़ा देते हैं, कॉटन से, कॉटन को निकाल के पहले फिर उसका थ्रेड बनाया जाता है, प्रोसीजर होता है, थ्रेड से फिर कपड़ा बनता है। तो जो ये कपड़े बनाने की जो भी हमें फाइबर जिस क्रॉप से मिलता है उन्हें हम फाइबर क्रॉप कहते हैं। Summer season crops are known as kharif crops and winter season crops are known as rabi crops. जो क्रॉप्स समर सीजन में होती हैं उन्हें बोला जाता है का, काफिर क्रॉप्स, और जो विंटर सीजन में होती हैं उन्हें बोला जाता है राबी क्रॉप्स। इनके नेम भी डिफरेंट है, समर के लिए अलग है और विंटर के लिए अलग। Farmer can get healthy crop by certain tips. और जब हमने ये लेक्चर किए थे, लेक्चर नंबर फोर में मैंने आपको कुछ टिप्स वहाँ पे बताए गए थे कि फार्मर्स कैसे अपनी क्रॉप्स को क्रॉप्स को और भी हेल्दी बना सकते हैं, उसका प्रोडक्शन बढ़ा सकते हैं, ठीक है। उसके लिए कुछ टिप्स थे कि सीड्स की क्वालिटी देखी जाए, ठीक है, और सॉइल की क्वालिटी देखी जाए, उसके अकॉर्डिंग वहाँ पर सीड वो क्रॉप्स ग्रो की जाए। तो वो सर्टन टिप्स थे जिनकी हेल्प से एक फार्मर अपनी क्रॉप को और भी हेल्दी कर सकता है। नाउ बेटा टुडेज होमवर्क, आज का होमवर्क हम डिस्कस करेंगे। Today's homework is fill today's in homework I am going to give you assignment of this chapter. Okay, first of all, first question is fill in the blanks. A seed needs sufficient amount of dash. I repeat, a seed needs sufficient amount of dash, dash and dash to germinate. A seed needs sufficient amount of dash, dash and dash to germinate. जो थ्री थिंग्स चाहिए होती हैं जर्मिनेशन के लिए वो आपको थ्री थिंग्स लिखनी है। Number two, an embryo consist of dash and dash. जो एक एम्ब्रियो होता है वो डैश एंड डैश से मिलके बना होता है। The process of changing of a seed into small plant is called dash. I repeat, the process of changing of a seed into a small plant is called dash.
Number 4, the seeds of cotton and hemptage plant are dispersed by dash. The seed of cotton and hemptage plants are dispersed by dash. Dash and dash are oil producing crops. I repeat, dash and dash are oil producing crops. Next question is, write T for true and F for false for the following statement. Number 1, sweet potato grow through stem cutting. I repeat, sweet potato grows through stem cutting. Number 2, seed leaves are present between the embryo. Seed leaves are present between the embryo. Seeds required. Seeds require sunlight for germination. Seeds require sunlight for germination. Next is coconut seeds are dispersed by animals. Coconut seeds are dispersed by animals. Weeds are unwanted plant which grow along with the crops. Weeds ऐसे अनवांटेड plant होते हैं जो हमारी क्रॉप्स के बीच में उग जाते हैं। ट्रू और फॉल्स बताना है आपको। Weeds are unwanted plants which grow along with the crop. Now next question is match the following. Seeds और फ्रूट्स के नेम है, आपको उसको डिस्पर्सिंग एजेंट, जो हमने अभी चार, अ, डिस्पर्सिंग एजेंट पढ़े थे नेचुरल की, इनसे चार से अपने आप ही डिस्पर्स हो जाती है सीड्स। कौन-कौन से सीड्स किसके थ्रू डिस्पर्स होते हैं आपको वो मैच करने हैं। Number 1 coconut, number 2 tiger seed, number 3 cotton, number 4 pea. I repeat, number 1 coconut, number 2 tiger seed, number 3 cotton, number 4 pea. और dispersing agents explosion, wind, water, animal.
Again I am going to repeat explosion, wind, water, animal. बेटे you can do this homework in your notebook, fair notebook, और you can um, ये नहीं सोचना आपने कि ये चैप्टर तो पहले हुआ था तो अब मैं लास्ट में इसका काम करूँ, कोई बात नहीं बेटा, आप जो अब आप जो से पेज पे आप हो उसी पे ये काम कर सकते हो। If you don't have fair notebook you can write in rough notebook, और book exercise you can fill in your book also. जो आपकी बुक है उसमें फिल कर सकते हो। And after doing your homework please click photos of your homework. Photo click करो अपने होमवर्क की and send it on my email address which I shared you with Edquark website. In Edquark website, Edquark website पे मैंने आपको अपनी ईमेल आईडी दे रखी है। Please send those photos on that email ID. Okay, and don't forget to mention your name, class, roll number and section, because some students still are not mentioning their name, class, roll number and section. Four things should be must. चारों चीज़ें ज़रूरी होनी चाहिए क्योंकि फिर आपकी प्रेजेंट लगानी होती है आपके होमवर्क के अकॉर्डिंग बेटा, ठीक है, उसमें डिफिकल्टी होती है। ओके बेटा, bye bye, have a nice day. Please revise this chapter properly. If you have any doubt in this chapter you can ask me by sending a mail on my email address. You have my WhatsApp number also, you can send a message on my WhatsApp number. Please don't call, please send message only. Okay beta, bye, have a nice day, bye bye.